नमस्कार आप देख रहे हैं दिल्ली गलो न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मान विठाकुर शुरुबात करते हैं आज की खास खबरों से जैपूर पिंक सिटी प्रेस क्लब भैरो सिंग शिखावत सभागार में पत्रिकारिता की रास्ची सम्मान पुरन राव समरीती इंडियन मीडिया अवार्ड 2024 का आईजिन हुआ इसी संदर्व में प्रदान की जाने वाले रास्ची स्तरिय सम्मान के लिए जोधपूर से वरिष्च पत्रकार और समपादगीय लेखक डॉक्टर राकेश वशिष्ट को चैन कर सम्मानित किया गया जापूर के पिंक सिटी प्रेस कलब में आईजित समरहो में जापूर शेहर भाजपा सांसत शुमती मञ्जू शर्मा, जापूर के हवा महिल क्षितर से लोगप्रियविधायक आचारे बाल, मुकंदाचारे और पिंक सिटी प्रेस कलब के अधेक शिविरिंद्र सहीद अनेक गणमाने अतीथियों ने कारिक्रम में शिर्कत की जोधपूर के डॉक्टर राकेश विशिष्ट को निश्पक्ष पत्रकारिता और संपात के आलेक लेखन के ख्षित्र में ये सम्मान प्रदान किया गया आपको बता दे कि सत्यमेव निउस मीडिया ग्रूप द्वारा प्रतिवर्ष पुरन राव सम्रिती इंडियन मीडिया वार्यर्ज अवार्ड सम्मान समारहों का आईजिन किया जाता है पत्रकारिता के उतक्रिष्ट माप दंडों पर खरा उतरने वाले सम्मोर्ण भारत से प्रतिवर्ष 20 पत्रकारों का चैयन कर इंडियन मीडिया वार्यर्ज अवार्ड द्वारा सम्मानित किया जाता है उसके लिए मैं बहुत-बहुत सादुबाद और धन्यवासंस्था को देता हूँ अधिक समय नहीं लूँगा आप सबका समय बड़ा कीमती है मैं जानता हूँ पत्रकार 24 गंटे निरंतर कलम के साथ जागे रहते हैं और उनके जागने से हम भी सजग रहते हैं और हम भी सजग रहकर और सई काम में निरंतर लगे रहते हैं अभी कुछ देर पूर्व निम्वी अपने शब्दों के द्वारा पत्रकारों के बारे में जो चर्चा कही सबकी परिष्टितियां समय नूँ बदल सकती है तेकिन मैं देखा है कि पत्रकार बंदू बहीने जो भी शेतर में हैं उन निरंतर अपने उसी भाव और सुभाव को लेके काम करते हैं